हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPPSC 2020 test series और ये ध्येय IAS की टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है, ठीक है। तो हम लोगों ने सेक्शनल टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं, तो सेवन तक हमारे दो ये सेवन टेस्ट नंबर यूपी स्पेशल था और सिक्स हमारे जो है सेक्शनल टेस्ट, तो वो तो हमने सॉल्व कर लिए। अब एक टेस्ट नंबर एट से स्टार्ट है, तो हमारे अब ये आपको टेस्ट देखने को मिलेंगे जो, जो भी हमारे जीएस के फुल टेस्ट होते हैं, जिसमें जीएस के सारे क्वेश्चन रहेंगे, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इन्वायरमेंट और साइंस, इकोलॉजी, ये सारे रहेंगे, प्लस Current affairs रहेगा इसमें, ठीक है, और प्लस यूपी स्पेशल सहित, ठीक है, इसमें सारे आपको मिलेंगे। और ये न्यू पैटर्न पर सारी टेस्ट सीरीजें बनी हुई हैं, जिस पैटर्न पे दो हज़ार उन्नीस वाला एग्जाम हुआ है, तो इसमें बहुत ही अच्छे क्वेश्चन और करंट के क्वेश्चन सारे इंक्लूड किए गए हैं, तो आप लोग इसे एंजॉय कर सकते हैं। और इनकी अगर पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए या Facebook ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, उन दोनों पे मैं पीडीएफ इसकी शेयर कर देता हूँ, तो आप वहाँ से इसको रिवीजन के लिए ले सकते हैं, ठीक है। तो इसे आप इंजॉय कर सकते हैं। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस शासक को भारत में रॉकेट तकनीकी का खोजकर्ता माना जाता है? तो फर्स्ट है मोहम्मद बिन तुगलक, बी है टीपू सुल्तान और सी है हैदर अली, डी है राजा जय सिंह। तो इसका बी ऑप्शन सही है, जो टीपू सुल्तान था यही भारत में रॉकेट तकनीकी का खोजकर्ता माना जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि इंडियन लीग, सेकंड है ईस्ट इंडियन एसोसिएशन और थर्ड है हमारा पूना सार्वजनिक सभा, फोर्थ है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। तो इसको और वही मतलब काला क्रम में लगाना है कि कौन सबसे पहले बना उसके बाद बना है। तो हम इसमें देख लेते हैं। तो देखो जो इंडियन लीग था तो ये तो अठारह सौ पचहत्तर में आपको देखने को मिलता है, ठीक है, अठारह सौ पचहत्तर में। और अगर बात करें ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की तो ये अठारह सौ छियासठ में बना है, ठीक है, ईस्ट इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ में बना है। पूरा और पूना सार्वजनिक सभा की बात करें तो ये अठारह सौ सड़सठ में बना है। और ये जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की बात करें तो ये अठारह सौ पचासी में बना है। तो हम मिला लेते हैं कि कौन सा पहले है। तो देखो छियासठ में बना हमारा पूना सार्वजनिक सभा, तो तीन पहले आएगा। देखो इसमें तीन एक ही मिल गया, हमारे तीनों सुमेलित हो गए, ठीक है। तो तीन आएगा, फिर दो आएगा आपका जो तीन, और उसके बाद नहीं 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 ये तो हो जाएगा छियासठ है, मतलब ईस्ट इंडियन एसोसिएशन ये बना है, तो दो हमारा आएगा पहले, दो तीन, हाँ दो तीन, और उसके बाद आएगा दो तीन एक पाँच एक चार। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो गया, क्योंकि इंडियन जो हमारा पूर्व जो ईस्ट इंडियन एसोसिएशन है ये अठारह सौ छियासठ में बना। पूना सार्वजनिक सभा की बात करें तो अठारह सौ सड़सठ में, फिर इंडियन लीग बनी है अठारह सौ पचहत्तर में और अठारह सौ पचासी में बॉम्बे एसोसिएशन बनी। तो सी ऑप्शन इसका हमारा सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। <clears throat> निम्नलिखित में से किस एक ने सन उन्नीस सौ चार में मुंबई में लेडीज सोशल कॉन्फ्रेंस मतलब भारतीय महिला परिषद की स्थापना की थी? तो फर्स्ट है रमाबाई रानाडे, बी है मार्गरेट काजिन और सी है ज्योतिबा फुले, डी है पंडित रमाबाई सरस्वती। तो इसका ए ऑप्शन सही है, जो रमाबाई रानाडे थे इन्होंने ही उन्नीस सौ चार में मुंबई लेडीज सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की थी, ठीक है। और मार्गरेट का मार्गरेट काजिन की बात करें तो इन्होंने साउथ की ये आ, महिला थी, इन्होंने किया था ऑल इंडिया वोमेन कांग्रेस की स्थापना की थी, ठीक है, ये ऑल इंडिया वोमेन कांग्रेस की। और ये जो ज्योतिबा फुले थी फुले थे ये सत्यशोधक समाज के संस्थापक थे। और पंडित रमाबाई की बात करें तो ये इन्होंने आर्य महिला समाज की स्थापना की थी। और इसी के साथ साथ एनी बेसेंट जो थी उन्होंने इंडियन वोमेन एसोसिएशन की स्थापना 1917 में की थी, ठीक है। तो ये आप लोग फैक्ट याद रख सकते हैं, इनसे बहुत ही फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई ये बताना है। तो फर्स्ट है मुंडा विद्रोह, फिर रंपा, सी ताना भगत आंदोलन, डी संथाल विद्रोह। तो इसका डी ऑप्शन सही है क्योंकि संथाल विद्रोह सबसे पहले हुआ था, ये 1855 से 56 के बीच में आपको देखने को मिलता है। और ये ताना भगत की बात करें तो ये ताना भगत हुआ था 1914 से 15 में हमारा देखने को मिलता है ताना भगत आंदोलन। और रंपा की बात करें तो ये अठारह में देखने को मिलता है। और ये मुंडा की बात करें तो ये 1875 से 1900 के बीच, अठारह सौ निन्यानवे से 1900 के बीच में देखने को मिलता है आपको, ठीक है। अठारह सौ निन्यानवे से 1900 के बीच ये मुंडा विद्रोह आपको देखने को मिलता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए कूट की सहायता से उत्तर बताना है। तो फर्स्ट है कि हिमालय क्षेत्र के दक्षिणी ढालों पर उत्तरी ढालों की अपेक्षा अधिक सघन वनस्पतियाँ पाई जाती हैं और दक्षिणी ढालों में सूर्य का प्रकाश अधिक समय तक प्राप्त होता है तथा अधिक वर्षा भी होती है दक्षिणी ढलानों पर। तो हमारा ये ए और आर दोनों सही है, आर ए की व्याख्या भी करता है क्योंकि हिमालय के जो दक्षिणी ढलान हैं उन पे उत्तरी ढलानों की अपेक्षा जो है ज़्यादा वनस्पतियाँ सघन होती हैं क्योंकि वहाँ जो हमारा सूर्य का प्रकाश होता है ये ज़्यादातर रहता है, ज़्यादा तक रहता है, इसीलिए वहाँ सघन वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। तो हमारा सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। से गुटनबर्ग असंबद्धता पाई जाती है, इसके बारे में बताना है कि मतलब गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी। तो ये फर्स्ट है मेंटल और आंतरिक कोर के बीच में, मेंटल और बाह्य कोर के बीच में, आंतरिक कोर और बाह्य <coughs> कोर के बीच में, डी है क्रस्ट और मेंटल के बीच में। तो ये गुटेनबर्ग के बारे में बताना है कि किसके किसके बीच पाई जाती है। तो इसका जो बी ऑप्शन है ये सही है, हमारा मेंटल और बाह्य कोर के बीच में पाई जाती है क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी को अगर कोर के आधार पर ऐसे काटेंगे तो इसमें तीन परतें मुख्यतः पाई जाती हैं। एक तो ये होती है हमारी क्रस्ट हो गई, उसके बाद आपको मेंटल देखने को मिलता है ये, और ये कोर देखने को मिलता है, ठीक है। तो क्रस्ट मेंटल कोर, तो ये क्रस्ट और मेंटल के बीच जो असंबद्धता पाई जाती है उसे मोहो संबद्धता कहते हैं, ठीक है, मोहो डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। और ये वाली जो होती है जो मेंटल और बाह्य कोर के बीच में, तो ये जो इसको बोलते हैं गुटेनबर्ग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। तो फर्स्ट है कि वृक्ष दिए गए हैं और वन दिए गए हैं, उनका मिलान करना है। तो फर्स्ट है देवदार वृक्ष, तो ये देवदार देखो शंकुधारी वृक्ष होते हैं जो पर्वतों की उच्च श्रेणी में पाए जाते हैं। और यूकेलिप्टस तो ये शीतोष्ण सदाबहार वन है। अबनूस की बात करें तो ये उष्ण कटिबंधी सदाबहार वन देखने को मिलता है। बीच ये शीतोष्ण कटिबंधी पर्णपाती वन है। तो हमारे हो गए दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, हमारा ऑप्शन सी सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कोबोर बस्सा बांध अवस्थित है, तो कोबोर बस्सा बांध के बारे में बताना है कि किस किस नदी पर अवस्थित है। ए ऑप्शन है कि वोल्टा नदी, बी जम्बेजी नदी, सी नाइजर नदी और डी कैरो नदी। तो इसका ऑप्शन बी सही है, जो जम्बेजी नदी है इसी पे आपको कोरो बस्सा बांध देखने को मिलता है। ये अभी न्यूज़ में था, इसीलिए जो है ये जम्बेजी नदी न्यूज़ में थी इसीलिए ये क्वेश्चन इसमें बनाया गया है। तो ये करंट का है, इन क्वेश्चनों को आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दिल्ली सल्तनत के दौरान शब्द जमावित संबंधित था। तो फर्स्ट है कृषि कर से, बी ऑप्शन है कि इक्ताओं के समूह से, सी है विनियमों बी नियमों के समूह से और डी है सैनिकों के वेतन से। तो इसका ए सी ऑप्शन सही है, जो बी नियमों के समूह को जो है जमावित कहा जाता था, जो दिल्ली सल्तनत में हुआ करते थे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से किस एक विदेशी यात्री ने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा नहीं की थी? तो ए ऑप्शन है अब्दुल रजाक, बी फरिश्ता, सी नूनिज और डी निकोलो कोंटी। तो ये जो हमारा बी ऑप्शन है, ये फरिश्ता जो है इसने विजयनगर साम्राज्य की जो यात्रा नहीं की, इसने की थी आपको बहमनी राज्य की इसने स्थापना की थी, ठीक है, बहमनी राज्य की, ना कि विजयनगर की। और ये निकोलो कोंटी, अब्दुल रजाक और नूनिज, इस, इन तीनों ने जो है बहमनी राज्य की विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। चलते नेक्स्ट पे, हुमायूं तथा अफगानों के मध्य लड़े गए युद्धों में से सही क्रम कूट के माध्यम से चयन कीजिए। तो फर्स्ट है चौसा का युद्ध, बी है कन्नौज और सी है आ, नहीं, फर्स्ट है कि चौसा का और सेकंड है कन्नौज का, थर्ड है दौरा का युद्ध। तो इसमें जो हमका हमें मिलान करना है इसमें कि कौन सबसे पहले हुआ, उसके बाद तो ये दौरा का युद्ध ये सबसे पहले हुआ, उसके बाद चौसा का, उसके बाद कन्नौज का, तीन एक दो, तीन एक, तीन एक दो, हमारा डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि जो दौरा का युद्ध की बात करें तो ये ये आपको पंद्रह सौ बत्तीस में देखने को मिलता है, ठीक है। और कन्नौज की बात करें तो ये पंद्रह सौ चालीस में था और चौसा जो था ये पंद्रह सौ उनतालीस में था, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, डी ऑप्शन इसका सही होगा। चलते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो रचनाएं दी गई हैं, लेखक दिए होंगे, शुल शुल्व सूत्र तो बोधायन, सिद्धांत शिरोमणि भास्कराचार्य, गणित सार संग्रह ब्रह्मगुप्त और डी ऑप्शन है कि आर्यभट्टीय मतलब आर्यभट्ट। तो इसका सी ऑप्शन जो है ये सही नहीं है, क्योंकि जो गणित सार संग्रह का जो लेखक थे ये ब्रह्म ब्रह्मगुप्त नहीं थे, इसके महावीराचार्य थे, ठीक है, महावीराचार्य थे। तो हमारा सी सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस एक अभिलेख से हर्ष पुलकेशिन युद्ध की जानकारी मिलती है? तो फर्स्ट ए है कि हाथी गुफा अभिलेख, बी है जूनागढ़ अभिलेख, सी है ऐहोल अभिलेख और डी है ग्वालियर अभिलेख। तो इसका सी ऑप्शन सही है, जो ऐहोल अभिलेख है इसी से मिलती है पुलकेशिन और <clears throat> हर्ष के युद्ध की जानकारी मिलती है इससे, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो गया, ऐहोल। नेक्स्ट है कि मध्य पाषाणिक पुरा स्थल लखनाज, जहां उत्खनन में चौदह मानव कंकाल के अवशेष मिले हैं वह स्थित है। तो ये ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बी राजस्थान, सी हरियाणा और डी गुजरात। तो इसका डी ऑप्शन सही है, ये लखनाज तो था, ये आपको गुजरात में देखने को मिलता है और इनमें हाल ही में उत्खनन किया गया, वहाँ चौदह मानव कंकालों के अवशेष मिले हैं। तो ये भी हमारा करंट से रिलेटेड ही है। नेक्स्ट है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करें। तो फर्स्ट है कि बुद्ध के जीवन से जुड़ी घटनाएं हैं और उनके प्रतीक दिए हुए हैं। तो जन्म की बात करें तो जन्म का ये था कमल का फूल था आपका। यौवन की बात करें तो ये सांड का जो प्रतीक था, और ग्रह त्याग की बात करें तो ये घोड़ा था, और ज्ञान प्राप्ति पीपल के वृक्ष का प्रतीक था। तो ठीक है, तो इसका तीन एक तीन एक दो चार, तीन एक दो चार, ए ऑप्शन हमारा सही हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन भारत शासन अधिनियम 1935 से संबंधित है? तो संघीय शासन प्रणाली का प्रारंभ, सेकेंड है संघीय न्यायालय का गठन और संघ स्तर पर द्वैध शासन। तो ये हमारे तीनों सुमेलित सही हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो गया, क्योंकि संघ स्तर पर द्वैध शासन की स्थापना की गई थी और जो राज्य स्तर पर द्वैध शासन था उसको समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। तो राज्य स्तर पर समाप्त किया गया था, लेकिन संघ स्तर पर द्वैध शासन की प्रणाली शुरू की गई थी। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित पहाड़ी निम्नलिखित खाड़ियों में से कौन सी सबसे दक्षिण में स्थित है? तो फर्स्ट है खंबत की खाड़ी, दक्षिण में मतलब नीचे की तरफ, सबसे नीचे हम, हमको देखना है कि कौन मैप में सबसे नीचे पड़ती है, तो खंबत की खाड़ी। सेकेंड है कि ओमान की खाड़ी, फिर है अदन की खाड़ी, फिर है फारस की खाड़ी, ठीक है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन है सी सही है, अदन की खाड़ी सबसे नीचे पड़ती है। और क्योंकि जो अदन की खाड़ी है तो ये वाला जो हमारा क्षेत्र होता है ये वाला, तो देखो यहाँ ये फारस की खाड़ी पड़ती है, ये ओमान की खाड़ी आपको देखने को मिलती है, ये फारस की हो गई, ये ओमान की हो गई, और ये यहाँ जो होती है ये अदन की खाड़ी आपको देखने को मिलती है, ठीक है, ये अदन की खाड़ी। और गुजरात में ये अगर उसी के बराबर में देखें तो जो गुजरात में ये वाला क्षेत्र है, ये वाला, ये वाला, इसे ही खंबत की खाड़ी कहते हैं। तो ये तीनों ऊपर पड़ जाती हैं और सबसे नीचे ये अदन की खाड़ी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, वैश्विक शांति सूचकांक प्रकाशित किया जाता है। फर्स्ट है विश्व आर्थिक मंच द्वारा, विश्व बैंक द्वारा, सी है संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा, डी है institute of economic and peace द्वारा। तो डी ऑप्शन सही है, institute for economic and peace के द्वारा जो ये प्रकाशित किया जाता है। और इसमें इंडिया की जो रैंक आई है इस बार की दो हज़ार जो बीस का जो ये आया है, तो उसमें इंडिया की रैंक आई है 141, ठीक है। और फर्स्ट पोजीशन की बात करें कि कौन आया है, तो ये आइसलैंड इसमें फर्स्ट पोजीशन पर है, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, भारत में प्रमुख सुधार आंदोलनों के रूप में स्थापित ब्रह्म समाज ने निम्नलिखित में से किस मत का समर्थन नहीं किया है? तो ए ऑप्शन एकेश्वरवाद, बी है वेदों की मान्यता, सी है स्वतः निर्देशित कर्म का सिद्धांत, इनमें से कोई नहीं। तो जो इन्होंने जानते हो जो ये वेदों की मान्यता के बारे में जो कहा गया है, तो वेदों की मान्यता के बारे में इन्होंने कोई समर्थन नहीं किया है, ठीक है। और एकेश्वरवाद को माना है, स्वतः निर्देशन कर्म का सिद्धांत माना है, लेकिन जो ये वेदों के बारे में इन्होंने ये नहीं माना है। और जो उसमें जो कर्मकांड मूर्ति पूजा है उस और अंधविश्वास है उसका इन्होंने घोर विरोध किया है, ठीक है, उसकी निंदा की है। तो हमारा बी ऑप्शन सही हो गया इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो ये फर्स्ट है कि अधिनियम दिए गए महत्वपूर्ण निर्णय की किस अधिनियम में कौन सा निर्णय लिया गया है। तो फर्स्ट है कि चार्टर एक्ट 1943 कंपनी का भारतीय व्यापार से एकाधिकार समाप्त करना, रेगुलेटिंग एक्ट उन्नीस सत्रह सौ तिहत्तर, तो ये कहता है बंगाल में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना। और सी ऑप्शन है कि भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ तो विभागीय एवं मंत्रिमंडलीय विभागीय एवं मंत्रिमंडलीय प्रणाली स्थापना, तो ये जो भारत शासन भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ बानबे में नहीं किया गया था, उन्नीस सौ इकसठ का जो था भारत परिषद अधिनियम, उसके अंतर्गत विभागीय एवं मंत्री मंत्रिमंडलीय प्रणाली की स्थापना की गई थी। और उन जो ये बानबे का था, इसमें कहा गया था कि जो बजट पर बहस करने की चर्चा के बारे में इसमें प्रोविज़न किया गया था, ठीक है। तो हमारा ये जो सी ऑप्शन है ये गलत हो गया, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1935 के अधिनियम को दासता के नए चार्टर की संज्ञा दी थी? तो ए ऑप्शन है कि रविन्द्रनाथ टैगोर, बी है लाला लाजपत राय, सी है जवाहरलाल नेहरू और डी है महात्मा गांधी। तो ये सी ऑप्शन सही है, जो जवाहरलाल नेहरू थे इन्होंने ही कहा था कि जो 1935 का अधिनियम है ये जो दासता के नए चार्टर का चार्टर है, दासता का नया चार्टर है, ये बताया था इन्होंने, क्योंकि इनको उनसे संतुष्टि नहीं मिली थी, क्योंकि ये पूर्ण स्वराज्य की बात कर रहे थे उस समय। वर्ष 1916 में कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग का मिलन हुआ। इस अधिवे यह अधिवेशन हुआ था वाराणसी में, कलकत्ता में, लखनऊ में, इलाहाबाद में। तो इसका सी ऑप्शन सही है, लखनऊ में हुआ था 1916 में, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है। अंबिका चरण मजूमदार इसके अध्यक्ष थे और यहाँ पर नरम दल, गरम दल और मुस्लिम लीग तीनों आकर मिले थे, ठीक है। और इसका जो विभाजन हुआ था, जो मुस्लिम जो ये भारतीय मतलब कांग्रेस का जो विभाजन हुआ था ये 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। और उसके अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित महिलाओं में से कौन सी कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर आसीन रही हैं, तो ये बताना है। फर्स्ट है सरोजिनी नायडू, बी है एनी बेसेंट, सी है प्रभावती देवी और फोर्थ है नेल्ली सेन गुप्ता। तो इसमें जो ये प्रभावती जो देवी हैं ये तो इसकी कांग्रेस की अध्यक्ष नहीं रही हैं, और ये सरोजिनी नायडू तो इन, ये तो इन्होंने फर्स्ट ये इंडियन वुमेन रही हैं जो कानपुर अधिवेशन 1925 में हुआ था उसमें इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। प्रभावती और ये जो एनी बेसेंट की बात करें तो ये तो फर्स्ट वोमेन थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष रही थी। ये कलकत्ता अधिवेशन जो 1917 का हुआ था उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, मतलब अध्यक्षता की थी। और नेल्ली सेन गुप्ता की बात करें तो ये फर्स्ट अंग्रेजी महिला थी जो कलकत्ता का 1933 का अधिनियम अधिवेशन हुआ था उसमें इन्होंने जो अध्यक्षता की थी, ठीक है। तो ये सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट और नेल्ली सेन गुप्ता ये तीनों ने किया था। तो हमारा हो गया एक दो चार, डी ऑप्शन हमारा सही हो गया इनमें। नेक्स्ट चलते हैं कि पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में कौन सा एक अपने अभियानों हेतु तो रेनबो वॉरियर नामक समुद्री जहाज का प्रयोग करता है? तो इसमें बताना डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, बी है आई आई यू सी एन और सी है ट्रैफिक, डी है ग्रीन पीस। तो ये डी ऑप्शन सही है, जो ग्रीन पीस है यही जो है रेनबो वॉरियर का जो प्रयोग नामक समुद्री जहाज़ का प्रयोग करता है। और इसकी जो बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1971 में, कनाडा में इसकी इसकी शुरुआत हुई थी और एम्स्टर्डम नीदरलैंड में इसका ग्रीन पीस का आपको मुख्यालय देखने को मिलता है। नेक्स्ट चलते हैं, वृक्षों की कटाई पर लगान लगाने के उद्देश्य से वर्ष 1973 में प्रारंभ चिपको आंदोलन से निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति संबंधित थे, ये बताना। तो फर्स्ट है गौरी देवी, गौरा देवी, सेकंड है चंडी प्रसाद भट्ट, थर्ड है सुंदरलाल बहुगुणा और फोर्थ है वंदना शिवा। तो इसकी जो ये वंदना शिवा इससे संबंधित नहीं थी, तो हमारा गौरी गौरा चंड गौरा देवी और चंडी प्रसाद भट्ट, सुंदरलाल बहुगुणा, ये तीनों जो है 1973 में जो चिपको आंदोलन प्रारंभ हुआ था उससे संबंधित थे। तो हमारा एक दो तीन सी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। तो हमने यहाँ 25 क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं और जो है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम जो है बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। और ये देखो बिल्कुल सेम पैटर्न तुम्हारा चल रहा है जो 2019 का आया था, उसी पैटर्न पे हम ये पूरी टेस्ट सीरीज चला रहे हैं, क्योंकि ये ध्येय IAS की PCS के लिए दो ही टेस्ट सीरीज है मेरे हिसाब से, तो इससे अच्छी कोई टेस्ट सीरीज होती नहीं। एक तो ध्येय IAS की मान ले लो और उसके बाद आपको दृष्टि की जो देखने को मिलती है, तो हो सकेगा तो मैं दृष्टि की भी सारी टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराऊंगा एग्जाम होने से पहले पहले, ठीक है। अभी शुरू की है दृष्टि ने टेस्ट सीरीज, तो हम उनको भी पहले ये थोड़ी और दो तीन और ये टेस्ट सीरीज सॉल्व कर लें, उसके बाद हम लोग दृष्टि की टेस्ट सीरीज सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आप लोग चैनल जरूर ज्वाइन कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ आपको मिल जाए। और यूपी स्पेशल भी हमने डिटेल में सॉल्व किया है तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ हम IAS की भी टेस्ट सीरीज चला रहे हैं और RO और RO का RO/ARO का भी अगर कोई एग्जाम दे रहा है तो उसके लिए भी मैं RO और ARO की टेस्ट सीरीज चला रहा हूँ, तो वो भी इस पर मिल जाएंगी। सारी प्ले लिस्टें बनी हुई हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और इसका तो हम फुल कंपाइलेशन संडे को देते ही हैं और ये डेली बेसिस हमारे 25 क्वेश्चन आते हैं, तो ये सब आप देख सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।